शहर के भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी उप जिला शाखा हिलसा कार्यालय से लाखों रुपया की हुई चोरी, लाखों रुपया की संपत्ति चोरी कर लिया गया है। उक्त बात की जानकारी देते हुए सोसाइटी के मैनेजिंग कमेटी के अध्यक्ष राजकिशोर प्रसाद ने बताया कि रविवार की दोपहर दो बजे सदस्यों को जानकारी मिला कि कार्यालय में चोरी हो गया है। हिलसा थाना में लिखित आवेदन दिया गया है। हिलसा थाना पुलिस इस मामले को लेकर जांच पड़ताल कर रही है। चोरी की घटना की जानकारी मिलते ही मैनेजिंग कमेटी के अध्यक्ष राजकिशोर प्रसाद, उपाध्यक्ष शिवेंद्र कुमार उर्फ आलोक, प्रवक्ता संतोष कुमार पार्थ, सदस्य सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा, गौरव प्रकाश समेत कई लोग पहुंचकर घटना की जानकारी ली। शहर के योगीपुर रोड स्थित खुशी अस्पताल के पास खड़ी एम्बुलेंस से शीशा तोड़कर अज्ञात बदमाशों ने ऑक्सीजन गन सिलेंडर की चोरी कर लिया है। इस विषय में एम्बुलेंस चालक अजीत कुमार के द्वारा हिलसा थाना में सूचना दिया गया है।
बाबू?
प्रिंस कुमार।
प्रिंस कुमार।
हाँ।
पिता का नाम?
संजय प्रसाद।
घर?
शांत बीघा कृष्णापुर में रहते हैं।
क्या हुआ तुम्हारे साथ?
मेरा मोबाइल चोरी हो गया, क्रिकेट खेल रहे थे तो।
बैग से?
हाँ।
कहाँ से? राम बाबू से?
ना, कृष्ण ज्योति के बगल में फील्ड है उसी पे।
दोपहर तीन बजे हिलसा सरकेश्वर मंदिर कैंपस में सामाजिक कार्यकर्ताओं की एक बैठक हुआ। बैठक की अध्यक्षता रजनीश रंजन ने किया। बैठक के दौरान वक्ताओं ने कहा कि सुबह के आठ बजे के बाद कोई भी पैसेंजर इस्लामपुर से फतुहा जाने के लिए नहीं है, जबकि संध्या में पाँच बजे के बाद फतुहा से हिलसा होते हुए इस्लामपुर जाने के लिए कोई भी पैसेंजर ट्रेन नहीं है, जिसके कारण यहाँ के यात्रियों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा हिलसा शहर के रेलवे स्टेशन पर प्लेटफार्म ऊंचा करने, ओवरब्रिज की मांग समेत विभिन्न मांग को लेकर चर्चा किया गया है। इस दौरान वक्ताओं ने यह निर्णय लिया है कि इसको लेकर हस्ताक्षर अभियान करेंगे और हस्ताक्षर अभियान चलाने के बाद स्थानीय विधायक, सांसद, राजगीर एवं दानापुर रेल मंडल को ज्ञापन हस्ताक्षर युक्त देने का काम करेंगे।
रेलवे में बदलाव हुआ है, बात सही है, लेकिन कुछ लाभ है तो कुछ हानियाँ भी हैं।
जाएगा बाद में इसे फिर विस्तार किया गया, इस्लामपुर से ही खुलेगी। लेकिन हटिया का जो ये टाइम टेबल जो दिया गया, जो नया 24 दिसंबर 24 नवंबर से 7 जनवरी तक, ठीक है ना, इस
हिलसा थाना क्षेत्र के उगन बिघा गांव में जमीनी विवाद को लेकर शनिवार की रात्रि नौ बजे दो पक्षों के बीच में जमकर मारपीट हो गया, जिसमें पांच लोग जख्मी हो गए। सभी जख्मी को इलाज के लिए अनुमंडलीय अस्पताल हिलसा में लाकर भर्ती कराया गया। जख्मी की पहचान हिलसा थाना क्षेत्र के उगन बिघा गांव निवासी राजेश प्रसाद के 45 वर्षीय पत्नी श्रीकांति देवी, राजेश प्रसाद के 14 वर्षीय पुत्र ओम प्रकाश कुमार, स्वर्गीय चमारी गोप के बासठ वर्षीय पुत्र केदार गोप, राजेश प्रसाद के तेरह वर्षीय पुत्र किरण कुमारी, केदार गोप के बयालीस वर्षीय पुत्र राजेश प्रसाद शामिल है। रविवार की दोपहर दो बजे एकांगर में भाजपा के द्वारा विजय जुलूस निकाला गया।
इस दौरान वक्ताओं ने बताया कि बिहार विधानसभा के उपचुनाव के चारों सीट पर एनडीए के प्रत्याशी ने जीत हासिल किया है। वहीं महाराष्ट्र विधानसभा में भी विजय हासिल हुआ है भाजपा के प्रत्याशियों का, जिसको लेकर एकंगरसराय के रेलवे स्टेशन के पास से विजय जुलूस निकाला गया है, जो कि एकंगरसराय के चौक चौराहे होकर पटना के गांधी मैदान में भारतीय संविधान की रक्षा एवं राष्ट्रीय एकता सम्मेलन में शामिल होने के लिए हिलसा के दर्जनों लोग हुए रवाना। इस दौरान मोहम्मद परवेज ने बताया कि पटना के गांधी मैदान में रविवार को भारतीय संविधान की रक्षा एवं राष्ट्रीय एकता सम्मेलन है, जहां हम लोग शामिल होने के लिए जा रहे हैं। मोहम्मद साकिर अनवर ने बताया कि भारतीय संविधान की रक्षा के लिए हम लोग लगातार तत्पर रहते हैं। वैसे में मजबूती के साथ हिलसा के भी लोग इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। पैक्स चुनाव शांतिपूर्ण माहौल में संपन्न कराने को लेकर अनुमंडल प्रशासन करापसा प्रखंड क्षेत्र में फ्लैग मार्च किया। पूर्ण माहौल में चुनाव संपन्न कराया जा सके। इस दौरान हिलसा के एसडीओ प्रवीण कुमार, डीएसपी सुमित कुमार, करापसा थाना के थानाध्यक्ष अमित कुमार सिंह, करापसा के प्रखंड विकास पदाधिकारी विशाल आनंद, सीओ मणिकांत कुमार के अलावा करापसा थाना के पुलिस बल मौजूद थे। हिलसा सर के राम बाबू हाई स्कूल के मैदान में एचपीएल टूर्नामेंट का आयोजन किया गया है, जहां प्रतिदिन किसी न किसी खिलाड़ी का क्रिकेट हो रहा था। वैसे में एचपीएल टूर्नामेंट के दौरान रविवार को यह देखने को मिला है कि जहां फील्डिंग प्लेयर एवं बैटिंग प्लेयर के बीच तूतू में होते रहा है, जहां बॉलिंग प्लेयर का कहना था कि मैंने कैच पकड़ लिया और आउट है, वह बैटिंग प्लेयर का कहना था कि आउट नहीं है, जिसको लेकर एम्पायर भी खासे नर्वस हो गए। दर्शक दीघा में काफ़ी लोग की भीड़ देखने को मिला है, लेकिन 15 मिनट तक तूतू मैं के बाद यह मामला शांत हुआ और उसके बाद आउट करार दिया गया है। हिलसा थाना कैंपस में रविवार को डोम समाज के लोगों ने अपने भगवान को पूजा अर्चना किया है। पूजा अर्चना के दौरान सुअर का बलि देने का काम किया एवं खीर बनाने का काम किया। उसी स्थान पर वह पकवान बनाकर भगवान को चढ़ाने का काम किया। बता दें कि इस दौरान हिलसा के अलावे बिहार शरीफ एवं कई जगह के डोम समाज के लोग शामिल हुए हैं, जहां हिंदू रीति रिवाज के अनुसार पूजा अर्चना करने का काम किए हैं।